अब देखो यहाँ पे AWM पड़ी होती है, लेकिन उसको ना उठा के मैं ग्रोजा और एम के लेता हूँ अभी के लिए। ऐसा मैं क्यों करता हूँ देखो आप। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक विराट न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। अब इसमें यार कुछ चीजें बहुत ही इंटेंस हैं और आखिर में जाके आपको एक सांप की जिंदगी गौर से देखने को मिलेगी, बिल्कुल पास से देखने को मिलेगी कि एक सांप अपनी जिंदगी काटता कैसे है PUBG MOBILE में। खैर फिलहाल के लिए ये नोवो आ रखे हैं, है ना, लूट यहाँ पे भी कम है, लेकिन ढीठ होने के कारण हम फिर भी यहीं आएंगे और आते ही एक गन भी मिल जाती है। और इधर पे उतरते ही मैं अपनी गोली बर्बाद करने वाली हरकतों पे आ जाता हूं।
अच्छा चलो। शॉटगन मिल गई बस। एक भाग रहा है करो तो
और इधर आते ही एक निहत्था और नंगा बंदा पकड़ा जाता है, सीधा पेटी बनाई उसकी यूएमपी से, और उसका टीममेट वहीं कहीं भग रहा होता है यार, और भग भुग के वो घर के साइड पहुंच चुका है। खैर एक किल अपने को मिल चुकी है, अभी भी यूएमपी वगैरह पड़ी है, लेकिन कोई नहीं यार, देखो जोश होना चाहिए जिंदगी में, और कई बार यही जोश आपकी पेटी बना देता है। खैर हम तो हैं ही ढीठ, तो यूएमपी ही लेके मैं आगे बढ़ जाता हूं।
एक बंदा तो क्लोज है बे इधर। बाहर से आ रहा है।
और यहां अंदर बैठे बंदों को तो पकड़ के पेल दिया, लेकिन बाहर से इनके टीममेट लोग तेजी से आते हैं।
नाइस। एक और आ रहा है।
और जैसा कि मैंने बोला था यार, कई बार इस जोश के चलते पेटी भी बन सकती है, लेकिन इस बार जैसे तैसे करके दो दो यूएमपी पकड़ के मैं ये गिने चुने तीन चार बंदों को पेल देता हूं। अब देखो इनकी भी पेटी ही बनाई थी, इसका मतलब इनके टीममेट लोग भी पीछे ही बैठे पड़े हैं। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं पबजी प्रीमियर लीग की, जिसकी मदद से आप कई सारे पबजी के टूर्नामेंट्स खेल सकते हो और पैसे जीत सकते हो। साथ ही साथ इसमें कई सारे फ्री टूर्नामेंट्स होते हैं जिसमें एंट्री फ्री होती है, लेकिन जीतने पे प्राइज मनी होता है। और इसमें time to time royal pass और यूसी का गिव अवे भी चलता रहता है। बस रजिस्टर करते टाइम आप अपना पबजी का यूजर नेम डालना इसमें, ताकि आप जो भी पैसे जीतो आप पेटीएम के थ्रू आराम से विड्रॉ कर सको। तो हाँ यार, इस ऐप को जरूर ट्राई करो, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। टूर्नामेंट्स खेलो और पैसे जीतो। खैर मैं धड़ पैड रिवाइव पेलता हूं और उसके बाद आखिरकार एक महंगी गन हाथ में आती है।
हाँ। हीलिंग है हीलिंग
और यहाँ पे तुम्हारा भाई पेटी की भी पेटी बनाने की कोशिश कर रहा था। यार जैसा कि मैंने बोला था, यहाँ पे मैं पूरे जोश में था भाई, इतने जोश में कि भैया वैसे इसे जोश नहीं नशा ज्यादा कहेंगे, मतलब पेटी की पेटी कौन बनाता है। अब देखो वो जो नेट करके गया ना बंदा, यार वो खतरनाक था। वो भाई नोक हो गया, लेकिन नोक होने के बाद भी उसका नेट आधा काम कर चुका होता है। लेकिन फिर से यार यूएमपी निकालनी पड़ती है, क्योंकि देखो ये जो महँगी घर एम फोर थी मेरे पे, इसकी गोली खाली हुई पड़ी थी, सिर्फ पाँच गोली बाकी थी। खैर जैसे तैसे करके वहां पे न जाने कितने बंदे बैठे होते यार, लेकिन पेल पुल के मजा टाइप आ गया, दबा के किल मिल गए। लेकिन अभी सीन क्या है, इधर घर पे भी दबा के बंदे बैठे हैं। तो मैं भग रहा होता हूं और अचानक से सामने दिखते हैं मुझे ये। और अब एक बंदे से पंगे लिए तो यार पूरी स्क्वाड से पंगे लेने होंगे।
कितने तीन गए? वहीं पे है।
और एक बंदे से शुरुआत की थी, करते करते तीन बंदे पकड़ लेता हूं। अब देखो तीन बंदे जरूर आते हैं यहाँ पे, लेकिन इनका चौथा बंदा यहाँ पे कद्दू भी नहीं होता। अब वो किधर गत्ते फूक रहा है छुप के यार, उसी को पता होगा। तो यहाँ पे मैं धैड़ पैड़ जो भी ये पेटियां होती है इन्हें छुप के लूटता हूं, क्योंकि देखो कहीं चौथा बंदा यहीं छत छुत में चढ़ा होगा ना यार, वो बदला लेने के लिए मेरी सीधा पेटी बनाएगा। वो आधे सेकंड रुक के नहीं सोचेगा कि दूसरे बंदे को भी बेल दूं, नहीं, वो भाई सीधा पेटी बनाएंगे। खैर वहां पे कोई हमें कद्दू भी नहीं मिलता, तो इधर पोचंकी साइड आ जाता हूं। देखो यार कहां से कहां आना पड़ता है किल की लालच में। नोवो उतरा था और नोवो से सीधा पोचंकी पहुंचता है तुम्हारा भाई। अब देखो पोचंकी में क्या सीन होते हैं यार, बंदे बैठे पड़े होते हैं घरों के, चार घर में चौदह अलग अलग बंदे बैठे होंगे, बहुत दिक्कत होती है। तो मैं क्या करता हूं, पहले बाहर वाले घर देखता हूं कि क्या पता यहां पे कुछ किल मिल जाए। और आगे एक बग्गी खड़ी हुई है मेरे सामने।
बंदे भी हैं।
भाई बंदे जब ज़िंदा होते हैं तब छलांग मारते हैं खिड़कियों से, ये नोक होके छलांग पेल रहा है।
Hello bro oh eight X thank you bro मज़ा आ गया thank आपसे मिलके अच्छा लगा ब्रो अच्छा लगा। हेलो ब्रो
अब यहाँ पे एक तरफा ज़बरदस्ती की बातें चल रही हैं। वो बंदा बेचारा थक हार के बिल्कुल लूट गिरा रहा है अपनी, और हमारे भाई ज़बरदस्ती। हेलो ब्रो, मज़ा आ गया ब्रो, कद्दू अरे भाई क्या कर रहे हो, छोड़ दो उसे, अकेला छोड़ दो उसे यार, ठिलने दो उसे चैन से। खैर जो भी हो, यहाँ पे भैया इस बंदे का ये खतरनाक सीन लगता है मुझे कि नोक भाई बग्गी पे होता है और सीधा घर के अंदर घुसता है। मैं सही बता रहा हूँ यार, पबजी में हमेशा कुछ ना कुछ नया और गलत देखने को मिलता रहता है मुझे, खासकर मेरे को यार, मेरे साथ तो दबा के गलत सीन होते हैं। तो यार इस बंदे के ये नोक हो गए जो इसने खिड़की के पार छलांग लगाई, इसके लिए लाइक ठोकना मत भूलना। अब देखो जैसा कि मैंने बोला था यार, पोचंकी जाने में दिक्कतें बहुत होती है, लेकिन जब बंदे आपस में लड़ भिड़ रहे हों तो यार कैसे रोका जाए अपने आप को, तो मैं भी यहीं पहुँच जाता हूं। अब ये लोग आगे गोलियाँ दबा के चला रहे हैं और जहाँ तक मेरे को लगता है दो स्क्वाड के बंदे हैं यहाँ पे।
और एक बंदा क्लोज है।
और सबसे ज्यादा गलत सीन तब होते हैं जब दो स्क्वाड आपस में लड़ रही हो। यार ये लड़ भिड़ के पेटियाँ बना देंगे एक दूसरे की और मेरे लिए कद्दू कुछ नहीं बचता। तो करना क्या है यार, जल्दी से नेड करना पड़ेगा, अंदर घुस के पेलना पड़ेगा, नहीं तो ये आपस में ही ठिल जाएँगे यहाँ पे।
किसे मारा? अच्छा तीन है अभी। दो दो और है। अच्छा।
अब यार ये बंदा घर के अंदर क्यों और कब से बैठा था मेरे समझ के पार है। मैं अंदर ये सोच के आता हूं कि एक बंदा बाहर छलांग लगा चुका है तो ये घर खाली पड़ा होगा, फिर हमें ये भाई दिखते हैं। अच्छा हुआ ये किसी और ही तरफ मुंह करके बैठा था, नहीं तो यार ये जो पेटी बनाता ना अलग लेवल पे बनाता, और उसके ऊपर से मेरा टीममेट भी बाहर बैठा हुआ था, तो यार मेरी पेटी बनना तय थी यहाँ पे बिल्कुल। खैर एक टीम के बंदे तो मैं ठिला चुका हूँ, दो ही होते हैं यहाँ पे, और एक वो बंदा बाकी है जो दीवार के उस पार बैठा है। तो मैं नेड करता हूँ और फिर गोलियाँ चलाता हूँ।
फिर रिबाउंड करने वाला था आजा।
ला गली बॉय।
अब इस सीन के बाद ना यार मैं अपने आप पे शक करने लगता हूँ। देखो ये जो एम के चौदह की बस एक गोली चलने की आवाज आती है ना, ये टक करके आती है और उसके बाद सारी गोली साइलेंस चलती है बिल्कुल। या तो ये ग्लिच है या तो फिर यार मैं ही बेवकूफ़ी इसे ग्लिच बोलता फिरता हूँ, लेकिन ये एम के काम ही ऐसे करती है कि भैया बस पहली गोली की आवाज आएगी, बाकी गोली बिल्कुल आराम से चलेंगी बगैर आवाज के। मेरे को अपने आप पे शक हो रहा है कि यार ये ग्लिच था भी कि नहीं, क्योंकि यार होता तो भाई देखो यार पबजी बहुत मेहनत करता है अपने गेम पे, है ना। बंदे गाड़ी के नीचे आके बच जाते हैं, चिड़िया डालते रहते हैं, लेकिन फिर भी पबजी मेहनत करता है अपने गेम पे यार। तो मेरे ख्याल से मेरी ही गलती है यहाँ पे, ये ग्लिच था ही नहीं कभी, ये एम के चौदह ऐसे ही काम करती है। खैर उस बंदे की एम के चौदह मैं चुरा लेता हूं बिल्कुल, और इसी गन से यार बंदूक की बुरी तरह पेटी बनाएंगे, मजा आने वाला है यार। देखो सीन क्या होते हैं यहाँ पे।
अभी पीछे से आ रहे। आ गया अंदर। उस वाले में दो है दो है उसमें। आ गया अंदर। ला नेड़ आ गया। नाइस
और जब आप जोश में खेल रहे हो गेम, उसके ऊपर से एम के चौदह और ग्रोजा जैसी गन अगर मिल जाए यार जोश चौदह गुना बढ़ जाता है। अब देखो यहाँ पे AWM पड़ी होती है, लेकिन उसको ना उठा के मैं ग्रोजा और एम के लेता हूं अभी के लिए। ऐसा मैं क्यों करता हूं देखो आप।
भाई रुक गए भाई।
अब गाड़ी भर के न जाने कितने बंदे आ रखे हैं और मैं हूं एक सस्ता स्नाइपर। अब यहां पे मैं AWM उठाऊंगा तो मैं ऐसे भी कुछ नहीं उखाड़ने वाला, वैसे भी कुछ नहीं उखाड़ने वाला यार। मतलब ठीक ठाक रेंज में तो चलती नहीं, क्लोज रेंज में क्या कद्दू स्नाइपर चलाऊंगा। तो मैं बोलता हूं AWM को बाद में उठाएंगे, अभी के लिए एम के चौदह लेके चल देता हूं। और दूसरी गन ग्रोजा है ही है। और जहां तक मेरे को पता है यार, जहां तक मेरा मानना है, इन दो गन से खतरनाक कॉम्बो क्लोज रेंज के लिए कुछ भी नहीं है। ऊजी ऊजी बढ़िया गन है, लेकिन यार ये दो गन ना अलग लेवल पे मेरे लिए बहुत।
देखो पकड़ दे आजा आजा इधर ही इधर ही है।
आ गया। नहीं।
अब देखो इन दोनों बंदों की कब पेटी बन गई, मेरे को कद्दू कुछ नहीं पता चला। पहले को मैंने एम के से निपटाया, लेकिन सीन क्या होता है, ये बंदा भी कम दिमागदार नहीं होता। वो दूसरा वाला भाई भी एम के चौदह पटका रहा होता है, लेकिन भाई की गन जाती है रिलोड पे, और जैसा कि मैंने बोला यार दूसरी गन ग्रोजा पड़ी थी मेरे पे, तो मैं ग्रोजा लेता हूँ और उड़ते हुए जाता हूँ। अब वहाँ पे वो मेरे को पेल भी सकता था, लेकिन यार ग्रोजा से सर सुर पे गोली लगती है और बंदे की सीधा पेटी बन जाती है। और इसी के साथ यहाँ पे दो तीन स्क्वाड यहीं पे लड़ रही होती है, हमको मिले थे तो शायद चार स्क्वाड यहीं लड़ रही होती है। खैर थोड़ा लेट हो जाता हूँ यार, एक बंदे की पहली पेटी बना दी थी, लेकिन सही है यार छह सात किल मिल गई, दिक्कत किसको आ रही है। अब यहाँ पे ना मैं अपनी एक गंदी आदत की वजह से ठिलने वाला होता हूँ। देखो गाड़ी में सही पेट्रोल बचा है, जिंदगी भर घूम सकता हूँ मैं, लेकिन मुझे एक आगे गाड़ी दिखती है तो मैं बोलता हूँ यार गाड़ी बदल लेते हैं, क्या हो सकता है ज्यादा से ज्यादा, फिर ये होता है।
शायद ब्रोकन वॉल पे कोई दिखा मुझे। फक। लगा। भाई बना दिया बना भाई बोला ही था मैंने कोई कोई दिख रहा है। भाई कहाँ से मार रहा है?
और यार ये बंदे गोली इस कदर चला रहे जैसे इनके चच्चा की दुकान होगी, गोलियों की कोई कमी नहीं है भाई। रोक दो यार, गाड़ी भी फट गई, अब तो रोक दो गोली चलाना।
नेट किया उसने। कहाँ मारा?
लेकिन ये मानने वालों में से कहाँ थे, ना जाने कहाँ पे ही गोली चला रहा है यार, सीधा गलती से हेडशॉट पेलता हूँ और अब आगे रस करने का मन कर रहा है।
लॉल हो गया शायद।
खैर मन तो बहुत कुछ करने का करता है, लेकिन यार हर चीज कर ही नहीं जा सकती। तो सीन क्या होता है, दूसरा बंदा न जाने कहाँ ही होता है, हमारे भाई उसे हेडशॉट पेल देते हैं। गलती से नहीं यार, गलती से सिर्फ मैं ही करता हूँ, तुक्केबाजी में काम चलता है मेरा पूरा। खैर जो भी हो, दो की दो गाड़ी ये लोग राख कर देते हैं बिल्कुल। मेरे को नहीं पता ये लोग कैसे जोन में आने वाले थे यार। जहां तक मेरे को पता है उनकी गाड़ी या तो पीछे होगी या तो यही रोड के बगल में जो गाड़ी थी उसी पे बैठ के आने वाले थे।
खैर जो भी हो, मैं भगते भगते किसी तरह जोन में घुसता हूँ। अब देखो भगते हुए यार फटके चार हो जाती है, क्योंकि सांप का चक्कर मौत से टक्कर कब और कहाँ हो जाए किसी को पता नहीं चलता। लेकिन ढीठता देख रहे हो, मतलब डिरॉप पड़ा हुआ है तो लूट रहा हूँ उसे, भले ही लूट की कोई जरूरत नहीं है, सब कुछ है, ग्रोजा और AWM के अलावा कुछ नहीं चाहिए।
यार
लेकिन वही है यार, गंदी आदत पड़ी हुई है तो डिरॉप पड़ा था, लूट के देख लिया। खैर उसके बाद मैं थोड़ी देर इधर पे रुकता हूँ क्योंकि क्या पता कोई रस रुस कर दे। और देखो यार, इतनी किल करने के बाद पैदल भगते हुए ठिल गया ना, दुख बहुत होगा। और यहाँ पे रुकते रुकते आखिरकार जाके एक गाड़ी नजर में आती है, तो मैं AWM निकालता हूं अपनी।
क्या हुआ? कहाँ से? शॉट मारा मैं।
और जिस रफ्तार से ये गाड़ी आ रही है ना, मैं समझ गया अंधा रस होने वाला है।
मौली कर रहा मौली कर रहा।
और यहाँ पे चार के चार बंदे कब, क्यों और कैसे टिल जाते हैं यार, मेरे को तो पता तक नहीं चला। मतलब सीढ़ियों में मैं ऐसे ही गोलियां चला रहा था, दो बंदे नॉक हो जाते हैं। उसके बाद तीसरा भाई बहुत ही चौड़ में मोली फेंक रहे होते हैं, तो जलती बोतल में आग भाई के हाथ में ही फट जाती है और भाई की सीधा पेटी बन जाती है ग्रोजा से। और ये सीन यार, ऐसे चार बंदों को हलवे की तरह पेलना सिर्फ ग्रोजा कर सकती है। देखो एम के बढ़िया है, लेकिन एम के में है बीस ही गोली, और बीस गोली कब खत्म होती है किसी को पता नहीं चलता। और आओ यार अब ध्यान से गौर से देखते हैं एक सांप की जिंदगी, एक सांप कैसे जिंदगी काटता है अपनी PUBG MOBILE में।
वो दिखा मुझे दिखा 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 दिखा। वन टेन ले रेंग रहा है अभी भी लॉल what the मेरे पे एम ले रहा वो मेरे पे एम ले रहा। अभी मार्क करता हूँ इस, इस पेड़ के पीछे।
Marked a location.
Lol what the अबे रेंग रेंग के आगे आ रहा है। मज़ेदार है यार इस देखने में। साला मुझे मार भी नहीं रहा what the
अब मेरे को कुछ दिन पहले एक डायलॉग सुनने में आया था, वो सांप है कुछ भी कर सकता है। तो देखो सांप को चाहे कुछ भी हो जाए, उसको हलवे में नहीं लेना और मजाक नहीं उड़ाना बिल्कुल।
हाँ रेंग रेंग के भैया। कितने डरते हैं यार ये लोग। <laughs>
<laughs> भाई को लग रहा है वो सांप हमसे डर रहा है यार, इतना गलत कोई कैसे हो सकता है बंदा। देखो मेरे को नहीं पता, लेकिन सांप लोग कद्दू नहीं डरते किसी से। अब देखो वो जो नहीं डस रहा है ना हमें यार, वो उसका बड़प्पन है कि वो शांति से लेटा पड़ा है, लेकिन हम तो है ही ढीठ तो उंगली करने जाएँगे आगे।
अबे तू कवर में है ना क्योंकि मैं पूरा ओपन में
अब देखो सांप अभी के लिए बख्श रहा है, लेकिन कब कहां पे डसते किसी को नहीं पता। तो ये जो हरकत मेरा टीममेट कर रहा है, आप जिंदगी में कभी भी मत करना। ओपन में रहते यार सांप कब डस लेगा किसी को पता नहीं चलेगा। खैर मैं तो यहाँ पेड़ के पीछे बैठा पड़ा हूं और वो सांप जोन में बिल्कुल भी नहीं है। अब देखो यार वो सांप मुझे काफी आलसी लग रहा है, तो मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि वो जोन के बाहर ही ठिल जाए। और जिस हिसाब से जोन आ रहा है ना, मैंने कुछ किया नहीं तो वो ठिल जाएगा खुद ही।
लॉल।
और यार ये नीला जोन एक ऐसी चीज है जो आलसी सांपों को भी खड़े होने पे मजबूर कर देती है। नहीं तो देखो मैं ढीठ हूं ठीक है, लेकिन सांप लोग ना अलग लेवल पे ढीठ होते हैं। खैर जोन आया और सांप को भी भगते हुए आना पड़ा। अब देखो अगर मैं नहीं जाता ना आगे शायद, तो मेरे ख्याल से वो सांप वहीं पे लेट लूट के आराम से आता और जोन से भी ठिल सकता था। खैर मैं जाता हूँ, ग्रोजा चिपकाता हूँ और चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये जो सांप की आपको पास से जिंदगी दिखाई उसके लिए, और वो जो Mk14 और ग्रोजा के सीन हुए उसके लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना, बिल्कुल ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे ही ढीठता भरे गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और जाते जाते वो PUBG tournament app checkout करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, बाय बाय।